कुमार कुंदन के पास जाकर वहाँ लोगों से बात करके वैक्सिन पर बात करना चाहता हूँ क्योंकि एक मैज से 18 प्लस के लिए वैक्सिन ओपन की जारी वैक्सिनेशन होगा कितना फीजिबल है क्या करना चाहिए सरकार को इसके लिए अभी जब doses कम होने की बात आ रही है तो क्या उस समय doses कैसे उपलबता बढ़ाई जाएगी आला कि आज प्रधानमत्री की इस मुद्धे पर एक बहुत बड़ी मीटिंग भी है वैक्सिन दिर्माताओं के साथ लेकिन कुमार सबसे वहले आप जहां खड़ें बताएगे लोगों में किस बात की दहशत है क्यों इतनी भीड बसड़ों पर दिख रही है गौरब सरकार टीवी पे क्या कह रही है उस पर बिल्कुल भी ना जाएगी जमीन की हकीकत क्या है मैं आपको दिखा रहा हूँ ग्रीन पार्क एक्सेंक्शन में खड़ा हूँ 12 बजर रात से यहां लोग खड़े हैं रेमडिसीविर दवा के लिए दिल्ली सरकार दावा कर रही है कि आप हॉस्पिटल का फर्चा लेकिया यह आपको दवा मिल जाएगी लेकिन यह तस्वीर बताने के लिए काफी है कि कितनी बुरी हालात है मैं बहुत मुश्किल से इतने लोगों के बीच खड़ा हो रहा हूं क्योंकि मुझे इस बीस बात का डर लगता है कि क्या कहीं कोरोना तो नहीं हो जाएगा लेकिन यकीन मानिए इन लोगों की बात पहुचानी जरूरी है कितने वैसे खड़े हैं क्या परिशानी आप लोग सब्सक्राइब कर लेकर आएं और आज सुबदी लड़का है मेरा भाई आया कल दुपैर में भी हमें इन्होंने तक इन्होंने कर दोड़ा है मैं लाउडाउन की बात कर रहा था लाउडाउन की बात तु छोड़ दीजे यहां लोगों को रेमडेसिविर इंजेक्शन जो की बहुत जादा इस वक्त डिमांड में हैं बहुत जादा लोग उसके लिए भागा दोड़ी कर रहे हैं वो भी उपलब नहीं है देश की रास दिल्ली में तो बलकी बहुत जादा है वहाँ पर सरकार ने बताया है कि उन्होंने कोशिश किये नोडल अधिकारियों की तनाती करने की ताकि रेमडेसिविर इंजेक्शन की सप्लाई और जो डिमांड है उसको सही से वहाँ पर मैनेज किया जा सके लोगों तक वह